हे दोस्तों, हिंदुस्तान के ये हथियार दुश्मनों को उसके ही बिल में छुपने के लिए मजबूर कर देगी। ये ऐसे हथियार हैं जो बहुत जल्द हिंदुस्तान के तर्कस में शामिल हो सकते हैं। ये लिस्ट काफी लंबी है, हम इसको कई हिस्सों में बताएंगे कि कौन-कौन से हैं वो घातक हथियार। तो आइए देखते हैं हिंदुस्तान के कुछ दमदार हथियार का भाग एक। इसमें जो पहला हथियार है वो है ब्रह्मोस 450। इस मिसाइल को हिंदुस्तान और रूस ने मिलकर बनाया है। पहले इसकी रेंज 300 किलोमीटर से भी कम थी, पर अब जो क्रूज मिसाइल का परीक्षण चल रहा है उसका रेंज 450 किलोमीटर है। इसका पहला टेस्ट 11 मार्च 2017 को किया गया था। तब से कई सफल परीक्षण किए जा चुके हैं और अब ये सेना में शामिल होने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसके बाद 600 और 800 किलोमीटर के ब्रह्मोस का भी टेस्टिंग चल रहा है, जो दुश्मनों को उसके बिल में दुबकने के लिए मजबूर कर देगा। तो आइए अब देखते हैं इसी कड़ी में दूसरा हथियार आकाश वन एस। ये आकाश मिसाइल का एक एडवांस्ड वर्जन है। तो आखिर आकाश वन एस क्यों है खास? तो आकाश वन एस में स्वदेशी सीकर का इस्तेमाल किया गया है, जो 30 किलोमीटर तक सटीकता के साथ अपने निशाने को बर्बाद कर सकती है। भारत इससे भी अधिक शक्तिशाली मिसाइल पे काम कर रहा है, जिसका नाम है आकाश एनजी या फिर नेक्स्ट जनरेशन, जिसकी रेंज 50 किलोमीटर से भी अधिक हो सकती है। इसकी सबसे बड़ी खासियत ये होगी कि इसके अधिकतर कंपोनेंट्स स्वदेशी होंगे। दोस्तों, अगर आकाश एनजी के बारे में आपको और जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम इस पे एक अलग से वीडियो बनाएंगे। इसी कड़ी में जो तीसरा हथियार है वो है 500 किलोग्राम का इनर्शियली गाइडेड बम। डीआरडीओ ने 500 केजी का इनर्शियली गाइडेड बम का सफलतापूर्वक परीक्षण पोखरण में किया है। इससे अब भारत को सटीकता से किसी भी जमीनी टारगेट्स को बर्बाद करने में आसानी होगी। ये बम भी जल्दी ही भारतीय सेना की ताकत बढ़ाएगा और दुश्मनों की परेशानी। ये थे कुछ हथियार जो जल्दी ही शामिल होंगे सेना में। इसके अगले भाग में हम देखेंगे और भी कौन-कौन से हैं वो हथियार जो दुश्मनों को उसके बिल में घुस के मारेगा। जय हिंद, जय भारत।